हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारियां। तो Rajasthan Police constable का एक और मॉडल पेपर नंबर 31, 31 यानी इससे पहले 30 हो गए हैं, देखे नहीं है तो देख लीजिएगा सारे के सारे। एक बार फटाफट वीडियो को लाइक कर दो ताकि एग्जाम तक रोजाना इसी प्रकार की सीरीज हम करते रहें। मात्र 10 मिनट का समय मिलेगा आपको और टॉप इक्यावन क्वेश्चन के आंसर देने हैं। कितनी आपकी तैयारी है, कितने सही कर सकते हैं, लास्ट में कमेंट कर देना। और रिवीजन करने के लिए पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर मिलेगी आपको। ये नाम सर्च कर लेना Prahlad Saran सर के नाम से, सारी पीडीएफ आपको वहीं पर मिलेगी। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग सारे क्वेश्चंस कवर करेंगे। तो चलिए देखते हैं आज आपका स्कोर क्या है। पहला है कि सॉफ्ट कॉपी एक अदृश्य आउटपुट है, तो हार्ड कॉपी क्या है भी? सॉफ्ट कॉपी जो है ये अदृश्य आउटपुट है और हार्ड कॉपी जो होती है ये प्रिंटेड आउटपुट होता है। प्रिंटेड आउटपुट है ये हार्ड कॉपी होती है, तो सी आपका सही। अगले कि स्वतंत्रता सेनानी विजय सिंह पथिक निम्नलिखित में से किस समाचार पत्र के संपादक रहे थे? तो राजस्थान केसरी समाचार पत्र की स्थापना की थी उन्होंने, संपादन किया था। राजस्थान सेवा संघ की स्थापना की थी। इनका वास्तविक नाम था क्या था? भूप सिंह गुर्जर, जिन्होंने बिजोलिया किसान आंदोलन का नेतृत्व भी किया था। श्रावण माह के दौरान राजस्थानी महिलाओं के द्वारा गाए जाने वाले लोकप्रिय लोकगीत का नाम क्या है? श्रावण के महीने में तीज के गीत गाते हैं। श्रावण शुक्ला तृतीया को छोटी तीज आती है, तो एक आपका सही। और मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग है वो किस पीढ़ी के कंप्यूटरों में शुरू हुआ था? मल्टी प्रोग्रामिंग हुआ था तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर जो थे, यानी बी आपका सही। और भील समुदाय के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य किया जाता है? अग्नि नृत्य तो कतरिया सर बीकानेर का है, तेरह ताली नृत्य रामदेव जी का है, गेर नृत्य जो है ये भीलों का है, मेवाड़ क्षेत्र में होता है होली के टाइम पर। और इनमें से कौन सा युद्ध था जिसमें भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व का प्रारंभ हुआ था? और ये सत्रह सौ सत्तावन की प्लासी के युद्ध के बाद में शुरू हुआ था, तो प्लासी का युद्ध सी आपका सही। और मछली से प्राप्त कोड यकृत यानी लीवर तेल निम्नलिखित में से किस विटामिन का एक समृद्ध स्रोत है? तो ये विटामिन सी का है, डी का है, के का है, बी बारह का, तो विटामिन सी का, तो राइट आंसर आपका एक है। चलिए अगला है कि उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र देना चाहे तो किसको देगा? तो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश त्यागपत्र अपना राष्ट्रपति जी को, डी आपका सही। और स्वामी विवेकानंद जी किस स्थान पर वे धार्मिक सम्मेलन में प्रसिद्ध हुए थे? तो उन्होंने शिकागो में जो धार्मिक सम्मेलन हुआ था उसमें भाग लिया था। कब हुआ था कमेंट करके आप बता दीजिए। अगला कि लूणी नदी किस में गिरती है? लूणी नदी नागपड़ी अजमेर से निकलती है और कच्छ के रन में जाकर विलुप्त हो जाती है। राइट आंसर आपका बी है। ओके, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि मानव शरीर की एक अंतःस्रावी ग्रंथि है? तो अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? पीयूष ग्रंथि आती है, एक आपका सही। अगला है कि रुधिर वर्ग ए वाले व्यक्ति को किस वर्ग का रुधिर दिया जा सकता है? ब्लड ग्रुप ए है, उन्हें ए और ओ का दिया जा सकता है, ए और ओ का, तो बी आपका सही।
अगला है कि लक्षद्वीप है वो समूह है कहाँ पर स्थित है? ये अरब सागर में, अरब सागर में स्थित है, तो एक आपका सही। और अगला है कि भारत के किस शहर को गार्डन सिटी कहा जाता है? गार्डन सिटी कहते हैं बेंगलुरु शहर को, तो बी आपका सही आंसर। अगला है निम्नलिखित में से किस गैस में सड़े अंडे जैसी गंध निकलती है? सड़े अंडे जैसी गंध एच टू एस, यानी एक नंबर आपका सही आंसर। अगला कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपिस, यानी बी हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला कि यदि कोई बच्चा पोक्सो एक्ट के अनुसार अपराध करता है तो उसे अपराध की कार्रवाई कौन से न्यायालय में होगी? तो किशोर न्यायालय में ही होगी, किशोर न्यायालय में, यानी एक आपका सही। अगला कि प्रिंटर और मॉनिटर जैसे पेरिफेरल उपकरणों को क्या माना जाता है? तो प्रिंटर है, मॉनिटर है, हार्डवेयर आते हैं, हार्डवेयर में आते हैं, तो एक आपका सही। अगला कि दामोदर दास राठी का जन्म अठारह सौ इकसठ में मारवाड़ राज्य के किस गांव में हुआ था? तो पोकरण में हुआ था, पोकरण में सी आपका सही। और नेक्स्ट है कि राजस्थान में सर्व शिक्षा अभियान कब शुरू हुआ था? सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत हुई थी 2001-2002 में, यानी एक आपका सही आंसर। अगला कि ब्लू पोट्री से संबंधित किस व्यक्ति को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? ब्लू पोट्री से संबंधित पद्मश्री से कृपाल सिंह शेखावत जी, जिनका संबंध जो है वो शेखावाटी सीकर से रहा था और इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाई थी। ब्लू पोट्री प्रसिद्ध है वैसे जयपुर की मानसी के टाइम पर आई थी। 1833 में कन्यावध, ठीक है, अठारह सौ में कन्यावध को गैरकानूनी घोषित करने का श्रेय किस रियासत को जाता है? तो इसकी शुरुआत हुई थी कोटा रियासत से कन्यावध को गैरकानूनी घोषित किया गया था। और दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? दिल्ली के लाल किले का निर्माण करवाया था शाहजहां ने, यानी सी हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला है कि ऊंट से संबंधित नाचना स्थान है वो किस जिले में है? नाचना के क्या प्रसिद्ध है? ऊंट प्रसिद्ध है। और नाचना कहाँ पर आता है? ये जैसलमेर जिले से संबंधित स्थल का नाम है, तो एक आपका राइट आंसर। अगला है कि लांगुरिया गीत किस प्रकार के गीत आते हैं? तो लांगुरिया एक भक्ति गीत है, क्योंकि करौली के केला देवी का जो मेला भरता है, केला देवी के मेले में इनका आयोजन होता है। लांगुरिया गीत भी है, लांगुरिया नृत्य भी है, तो सी आपका सही आंसर। अगला है कि रानी जी की बावड़ी राजस्थान में कहाँ पे बनी हुई है? रानी जी की बावड़ी है बूंदी जिले में, यानी बी आपका सही। ओके, ओराई और ब्राह्मणी नदियां जिस अभ्यारण्य से होकर बहती है उस अभ्यारण्य का नाम बताना है। तो ओराई नदी, ब्राह्मणी नदी जो है बस्सी अभ्यारण्य से होकर बहती है, बस्सी अभ्यारण्य चित्तौड़गढ़, तो एक नंबर आपका सही आंसर है।
नेक्स्ट है कि कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपयुक्त मानी जाती है? कपास की मिट्टी के लिए काली मिट्टी सबसे उपयुक्त मानी जाती है और काली मिट्टी का राजस्थान विस्तार है वो हाड़ौती क्षेत्र में, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में, और कपास का सर्वाधिक उत्पादन होता है गंगानगर हनुमानगढ़ वाले एरिया में। ओके, शेखावाटी क्षेत्र से संबंधित नृत्य कौन सा है? इनमें से गीदड़ नृत्य है। इसके अलावा शेखावाटी में कच्ची घोड़ी नृत्य भी होता है जो कि शेखावाटी विवाह के टाइम पर है। शेखावाटी में चंग नृत्य भी होता है। एक असली नृत्य है जिसे लाहौर नृत्य भी कहा जाता है। डप नृत्य भी होता है। ये सारे ही शेखावाटी में होते हैं, तो बी आपका सही। वह शास्त्रीय नृत्य जिसका उद्गम स्थल है वो राजस्थान माना जाता है, वो कथक नृत्य है, जिसका आदिम घराना जयपुर माना जाता है और नवीनतम घराना है वो लखनऊ है। और जयपुर के घराने के जो प्रवर्तक हैं वो भानुजी महाराज रहे थे। विभीषण जी का मंदिर का राजस्थान में एकमात्र विभीषण जी का मंदिर है केथून में, और केथून कहाँ पर है आप कमेंट करके बता दो। अगला कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख केंद्र रहा था आउवा। आउवा वर्तमान में कहाँ पर है? आउवा वर्तमान में पाली जिले में आता है। आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह ने दो युद्ध लड़े थे, बिथोड़ा का युद्ध और चेलावास का युद्ध। नेक्स्ट है कि राजस्थान के एकीकरण में कुल कितना समय लगा था? तो आठ वर्ष सात माह और चौदह दिन लगे थे। हो सकता है कि ऑप्शन में चौदह दिन की जगह कभी कभी आपको पंद्रह डेज भी मिले, तो दोनों ही चीजें याद रखनी है। किस शहर में भील शासकों को पराजित करने के बाद जगमाल सिंह ने स्वयं को महारावल का ताज पहनाया था और उन्होंने बांसवाड़ा के शासक बने थे? सी आपका सही। अगला कि मुगल सम्राट बाबर ने किस वर्ष खानवा के युद्ध में, किस वर्ष खानवा के युद्ध में राणा सांगा और राजपूत शासकों को हराया था? तो खानवा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ सत्ताईस में। अगला कि अजमेर में कुतुबुद्दीन ऐबक ने संस्कृत पाठशाला को तुड़वाकर कौन सी इमारत बनाई थी? तो ढाई दिन का झोंपड़ा बनवाया था। और संस्कृत पाठशाला जो बनी हुई थी ये बनवाई थी विग्रह राज चतुर्थ ने, जो कि एक चौहान शासक रहे थे। नेक्स्ट है कि उन्नीस सौ उनचालीस में करौली प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? त्रिलोकचंद माथुर जी ने, सी आपका सही। और मुख्यतः दक्षिणी राजस्थान में पाए जाने वाले किस वृक्ष की पत्तियों का प्रयोग बीड़ियां बनाने के लिए किया जाता है? तो तेंदू पत्ते की, वृक्ष की पत्तियों का यूज होता है। साइबेरियन सारस है वो किस ऋतु में घना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान में आते हैं? तो ये शीत ऋतु में आते हैं, यानी बी आपका सही। ये भी याद रखेंगे साइबेरियन सारस के लिए कौन सा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है? तो केवलादेव घना राष्ट्रीय अभ्यारण्य प्रसिद्ध है। जिस प्रकार रक्त का संबंध है वो हृदय से है, उसी प्रकार वायु का संबंध किससे है? वायु का संबंध फेफड़ों से है। नेक्स्ट है कि महर्षि दयानंद सरस्वती जी का निधन किस स्थान पर हुआ था? निधन हुआ था अजमेर में, सी आपका सही।
नेक्स्ट है कि आलू का खाने योग्य भाग कौन सा है? कौन सा ऐसा खाते हैं? तना खाया जाता है, तो चार आपका सही। निम्नलिखित में से कौन सी फसल खरीफ की फसल है? सरसों, गेहूं, जो ये रबी की फसलें हैं, चावल है खरीफ की फसल। महाराणा राजसिंह ने औरंगजेब के विरुद्ध किससे विवाह किया था? तो चारुमती से विवाह किया था, जो किशनगढ़ की राजकुमारी थी। और सबसे अधिक चित्रांकन, सबसे लंबी गाथा किस पड़ की है? तो देवनारायण जी की। सबसे छोटी बीनी की है, सबसे प्रसिद्ध है पाबूजी की। नरहड़ का उर्स राजस्थान में कहाँ पर आयोजित होता है? तो नरहड़ के पीर झुंझुनू में। अगला है कि तेरह ताली नृत्य किस लोक देवता से संबंधित है? तेरह ताली नृत्य रामदेव जी से संबंधित है। रामदेवरे के मेले में कमर जाति की महिलाओं के द्वारा किया जाता है। पश्चिमी राजस्थान की प्रधान बोली कौन सी है? पश्चिमी राजस्थान की प्रधान बोली है मारवाड़ी। आप तो मारवाड़ी भाषा यानी मरु भाषा का सबसे प्राचीन उल्लेख कहाँ पर देखने को मिलता है? किस ग्रंथ की रचना महाराणा कुंभा ने नहीं की थी? रसिक प्रिया लिखा था, संगीत मीमांसा भी है, संगीत राज भी है, लेकिन संगीत शास्त्र नहीं है, तो चार आपका सही। और अगला है कि राव जेत सीरो छंद के रचनाकार कौन है? राव जेत सीरो छंद लिखा था बीटू सूजा जी ने, चार आपका सही। तो इन टॉप पचास क्वेश्चन में से आपका स्कोर क्या है, कितने क्वेश्चन सही किए हैं, कमेंट करके आप जरूर बता दीजिए। और रात को डेली आठ बजे रोजाना हम टॉपिक वाइज एक लाइव टेस्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है राजस्थान की प्रमुख सभ्यताएं, तो रेडी रहना। पीडीएफ अगर आपको लेनी है तो टेलीग्राम पर, जिसका लिंक है Prahlad Saran सर के नाम से, सारी पीडीएफ आपको यहीं पर मिलेगी। और ये इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज का लिंक है, जहां पर भी अगर आपको कोई डाउट है, कुछ पूछना हो तो भी आप पूछ सकते हैं, या सजेशन सुझाव देना चाहते हैं तो भी आप देख सकते हैं। तो कर दीजिए लाइक शेयर और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thank you.